हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? आज की जो अपॉर्चुनिटी मैं आपके सामने लेके आया हूं ये बहुत ही अच्छी रहने वाली है। कौन सी कंपनी में है उसके बारे में भी बात करेंगे, बट ये वैकेंसी कैसी है और कैसे इसमें सिलेक्शन होगा उसके बारे में भी बताऊंगा। दो तरीके बताऊंगा जिससे आपका सिलेक्शन थोड़ा इजी हो जाएगा। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, जिन भाई को मेरे से बात करनी है, मैंने पहले भी बताया है, आप मेरे से टेलीग्राम, आप LinkedIn और इसके साथ साथ इंस्टाग्राम पे आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ के अलावा सारे अपडेट अपने इन्हीं प्लेटफॉर्म पे लाता हूँ। सबके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। देखिए ये जो वैकेंसी है ये बहुत ही अच्छी कंपनी है। कौन सी कंपनी है? K and K power and future. दोस्तों ये पावर सेक्टर में रहने वाली है, Power Plant Hiring कर रहे हैं। तो दोस्तों के एस के पावर इंजीनियरिंग है, ये जो है ईपीसी कंपनी है। अब ईपीसी की फुल फॉर्म क्या होती है जो कि मैं आपको दिखाऊंगा, और इंडिया के साथ साथ आउट ऑफ इंडिया भी वर्क करती है। कौन कौन सी कंट्री में वर्क करती है? ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका एंड नेपाल, इन इन कंट्री में ऑलरेडी वर्क करती है। कौन कौन सी ब्रांचेस के लिए ये वर्क करती है? आप देखेंगे पावर सेक्टर के लिए, रिफाइनरीज के लिए, स्टील के लिए, सीमेंट के लिए, फर्टिलाइजर के लिए, पेट्रोकेमिकल के लिए और डेसलिनेशन के लिए, प्रोजेक्ट्स के लिए। इसके साथ साथ आप देखेंगे ये कौन कौन सी, ये structures, installation, testing, commissioning, mechanical and electrical equipments और स्टीम पाइपिंग एटसेट्रा वगैरह में बहुत ज़्यादा वर्क करती है। ये जो है ये ईपीसी। तो ईपीसी कंपनी क्या होता है? ईपीसी कंपनी होती है जो प्रोजेक्ट स्टार्टिंग से लेके एंड तक करे। ईपीसी कंपनी बहुत कम होती है, बहुत ही कॉन्ट्रैक्टर कंपनीज बहुत ज़्यादा होती है, बट ये जो कंपनी है ये आपकी लाइफ बना सकती है। अब ये बात नहीं है कि देखिए मैं मैं एक चीज़ पहले भी बोलता हूँ, अभी भी यही बोल रहा हूँ, हमें अप्लाई करना होगा, हमें अप्लाई भी करना होगा, बड़ी-बड़ी कंपनियों में सबमिट भी करना होगा। जब तक हम सबमिट नहीं करेंगे तब तक हमारा रिप्लाई आने का चांसेस बहुत कम होता है। ये के एस के पावर इंजीनियरिंग सर्विसेज, ये के एस के पावर है, के एस के ग्रुप बहुत बड़ा ग्रुप है। इसमें अप्लाई कैसे करना है? सबसे पहले तो ये है कि मैं करीबन इसकी जो वीडियो लाया था आज से चार से पाँच महीने पहले लाया था, यहाँ सिलेक्शन हुआ था। सिलेक्शन कैसे हुआ था, किसका हुआ था, आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके, आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां जाके आप देख सकते हैं कि कितने बंदों का वहां सिलेक्शन हुआ था। तो आपका भी सिलेक्शन हो सकता है, बस आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद आपको थोड़ा सा टेंशन फ्री रहना है। आपका देखिए रिप्लाई एक दिन में नहीं आता है, एक दिन में रिप्लाई नहीं आएगा तो सिलेक्शन भी एक दिन में नहीं होगा, थोड़ा प्रोसेस लगता है, बट सबका रिप्लाई आएगा। इसके साथ साथ हमें करना क्या होगा, हमें इसके कैरियर सेक्शन में जाना होगा।
तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अपडेट अनअकैडमी के बारे में दे देता हूँ। ये इंफॉर्मेशन आपके लिए और आपके जानने वालों के लिए जो आपकी ही फील्ड से रिलेटेड है या फिर civil, mechanical, electrical and electronics branches से रिलेटेड है, उनके लिए बहुत ही काम की हो सकती है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जैसे कि मैं खुद भी एक इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से बिलोंग करता हूं, आप सब भी इंजीनियर ही हैं जो भी देखने लग रहे हैं, चाहे आप डिप्लोमा हो, बीटेक हो, बट हम सब के लिए जॉब या फिर हमारा प्लेसमेंट कितना ज़रूरी है किसी भी कॉलेज से। आपको पता है कि जब हम, अगर हम सी एस I T में होते हैं, मतलब like C S, C S और I T branch में होता है, तो यहाँ जॉब लग जाती है, क्योंकि इतनी सारी कंपनीज है, टी सी एस है या बड़ी बड़ी कंपनीज है या out of India M N C वाली भी हायर कर लेते हैं, चाहे पैकेज कम दे या ज़्यादा दे। बट प्रॉब्लम किसको आती है? प्रॉब्लम आती है सिविल को, Mechanical को, या फिर Electrical को, या फिर Electronics को। तो इन ब्रांचेस को बहुत प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों मैंने आपको कितनी बार अनअकैडमी के बारे में बताया है अपनी वीडियोस के बीच में कि अनअकैडमी जो है इतनी सारी वर्कशॉप और इवेंट्स ऑर्गेनाइज कर रहा है, तो ये किन के लिए है, ये किन के लिए होते हैं और ये कोर्सेज और ये किसके थ्रू बनाए जाते हैं? ये बनाए जाते हैं इंडस्ट्री एक्सपर्ट के थ्रू। आपको अपनी स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, यही है वो इंडस्ट्री एक्सपर्ट जिन्होंने अपने जो ड्रीम को फॉलो किया और सक्सेसफुल हुए, और ये आपको भी एक चांस दे रहे हैं। जी हाँ, अनअकैडमी लाया है पार्ट टू प्लेसमेंट, जिनसे आप डायरेक्टली बात कर सकते हैं, डायरेक्टली टच हो सकते हैं। ये किन किन के लिए है? Mechanical, electronics, electrical and civil engineers के लिए। अब ये आपको क्या-क्या पढ़ाएंगे, आपको अपनी स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा अमित रेरल, प्रसाद जैन, वी के साहू, ये क्या-क्या पढ़ाएंगे आप इनको देख सकते हैं। इसके साथ साथ ये आपको क्या-क्या पढ़ाएंगे, आप अपूर्व मित्तल जी ये आपको सर्वे पढ़ाएंगे कंस्ट्रक्शन साइट, जो सिविल इंजीनियर में बहुत ज़्यादा काम आता है। Arnab Sen ji bending moment and shear force, ये Arnab Shankar ji VLSI, doctor Mohini ji application of IoT, Damodar Sevraj ji circuit, deep Sangeet ji all about AutoCAD, जितना भी आपको AUTOCAD है, और प्रसाद जोशी जी ये आपको हाइब्रिड इलेक्ट्रिक, और वी के साहू जी ये manufacturing in twenty first century, और Amit Nirwal ji application of fluent and automobile sector. ये पूरा का पूरा ये कब होने जा रहा है? ये होने जा रहा है 16 जुलाई को 11 बजे, 11 ए एम को। तो आप इजीली इसको अटेंड कर सकते हैं और अपनी ड्रीम जॉब यहां से पा सकते हैं। तो देरी किस बात की, जल्दी से जल्दी register हो जाइए। आपको मेरा कोड भी मिल जाएगा। कोड क्या है, प्रोमो कोड क्या है, इंजीनियर जॉब जीरो वन, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मैं पोस्ट आउट कर दूंगा। कोई भी प्रॉब्लम होती है आप कमेंट सेक्शन में टाइप कीजिए और मैं आपको जल्दी से जल्दी उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो जल्दी से जल्दी register हो जाइए, जल्दी से जल्दी एनरोल कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे ही हम इसके कैरियर सेक्शन में जाएंगे तो कैरियर सेक्शन में जाके हमें इसकी जो लेटेस्ट की जो ये हमें अपना सीवी सबमिट करना होगा। ये अब एक चीज़ और है, बहुत भाइयों के दिमाग में कंफ्यूजन है कि हमारा सीवी ऐसा नहीं है, ऐसा है, ऐसा नहीं है, ऐसा है। भाई देखो, मैं आपको एक बात बिल्कुल क्लियरली बता दूंगा, जितनी बार आप अप्लाई करोगे उतनी बार चांसेस आपके जॉब मिलने के बढ़ जाएंगे। बस आपको अप्लाई करते रहना है। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, फुल नेम, आप, आपका जो भी है, आप किस भी, किसी भी ब्रांच से हो। अब दूसरी बात यह है कि आप डिप्लोमा है, बीटेक है। जी हाँ, डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनी और प्लस बीटेक इंजीनियर ट्रेनी, मतलब ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी, दोनों ही eligible हो जाएंगे। बस आपको क्या कर लेना है, जैसा मैं बताता रहा हूं, दो तरीके मैं आपको बताऊंगा, दोनों तरीकों से आप अप्लाई कर दीजिएगा। दूसरा क्या आएगा, आपका कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है, तीसरा ईमेल आईडी लिखना है, चौथा एजुकेशन क्वालिफिकेशन। मान लीजिए आपने डिप्लोमा किया है तो आप डिप्लोमा मेंशन कर दीजिएगा। नेक्स्ट प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, प्रोफेशनल आपने प्रोफेशनल आपकी क्वालिफिकेशन क्या है। अब आपने डिप्लोमा इन Civil Engineering की है और डिप्लोमा इन Mechanical Engineering की है, तो आपका एजुकेशनल तो हो गया डिप्लोमा और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन हो गई आपकी Civil Engineering. तो आप जो है Civil Engineering या फिर Mechanical, या आपने ग्रेजुएट, तो आप यहाँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बीटेक लिख दीजिएगा और ये प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन में सिविल या Mechanical बैकग्राउंड। एक्सपीरियंस, अगर आप फ्रेशर हैं, जैसे आप ईयर्स में जीरो डॉट जीरो ही लिखिएगा अगर आप फ्रेशर हैं तो, और एक्सपीरियंस है तो आप लिख दीजिएगा। करंट एम्प्लॉय में, करंट एम्प्लॉय में जब आप करंट एम्प्लॉय उनके लिए है जो अभी एक्सपीरियंस है, तो अभी आप फ्रेशर हैं तो आप फ्रेशर ही लिखिएगा। स्किल में अपनी स्किल, सबकी स्किल अलग अलग होती है। स्किल्स का मतलब होता है कि आप सिविल वाले की स्किल अलग होती है, Mechanical वालों की अलग होती है, Electrical वालों की अलग होती है। अगर आपको अपनी स्किल पता है तो ओके, अदरवाइज आप मेरे कमेंट सेक्शन में या बायो में टाइप कर दीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा कि आपकी स्किल क्या क्या है, पर्टिकुलर अपने टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा। सीटीसी, सीटीसी होता है कॉस्ट टू कंपनी, मतलब आप कितना पे लेने वाले हो, आपका एक्सपेक्टेड क्या है। अभी अगर आप लिखेंगे तो अपने हिसाब से आप लिख सकते हैं, या आपको जो मेरे थंबनेल पे लिखा है वो भी लिख सकते हैं, और उसके बाद अपना सीवी अटैच कर दीजिएगा। सीवी क्या होता है, करिकुलम विटेई, इसको बायोडाटा भी बोलते हैं। तो अपना सीवी अटैच करके यहाँ सबमिट कर दीजिएगा। इसके साथ साथ जो दूसरा तरीका है, दूसरा तरीका में आपको कॉन्टैक्ट पे जाना है। तो कॉन्टैक्ट पे जाने के बाद आपको इनकी मेल आईडी मिल जाएगी। आपको दिखेगा ईमेल में क्या दिख रहा है, ईमेल के एस के एट के एस के पावर। तो आपको क्या लग देना है, के एस के की जगह एच आर लगा देना है, H R at K S K power dot com, और इस पर अपना अपडेटेड सीवी भेज देना है। कैसे भेजना है, विद प्रॉपर Cover लेटर के साथ। Cover लेटर क्या होता है, Cover लेटर होता है अपने बारे में छोटी से छोटी बातों में ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी, उसको बोलते हैं Cover लेटर। Cover लेटर कहाँ मिलेगा, Cover लेटर मिलेगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम चैनल को फॉलो नहीं किया है वो याद से जाकर टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर लें।
अपडेट आपको सारी मिल जाएंगी, कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है और उसके बाद मेल करना है इनको। इस मेल पे आपको मेल करना है। कई बार आपको बता भी रखा है कि मेल किस तरीके से करते हैं। इसके साथ साथ कुछ वैकेंसी अभी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, बायो में लिंक्स मिल जाएंगे, वो वैकेंसी भी अभी ओपन है। टाटा पावर की है, स्टील अथॉरिटी की है, या फिर और भी बहुत सारी कंपनीज की है, तो वहां जाके भी आप एक बार अप्लाई कर दीजिए। तो अपॉर्चुनिटी आपके लिए है, जितनी जल्दी अप्लाई करेंगे उतनी जल्दी रिप्लाई आएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, लाइक जरूर करते जाएं और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करते जाएं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।